दुर्गा पूजा, दिवाली और छट पूजा के दौरान यात्रियों की सुगम आवाजाही के लिए भारतिय रेल 6,556 स्पेशल ट्रेनों का संचालन करेगा. इन स्पेशल ट्रेनों का संचालन एक अक्टूबर से 30 नवंबर के बीच किया जाएगा. रेल्वे अधिकारी के मुताबित हर साल त्योहारों के अफसर पर रेल्वे द्वारा स्पेशल ट्रेनों का संचालन किया जाता है. इस वर्ष इन स्पेशल ट्रेनों की संख्या में भारी बढ़ोतरी की गई है. गौर तलब है कि दुर्गा पूजा, दिवाली और चट पर्वों के दौरान लाखों की संख्या में यात्री सफर करते हैं. यात्रियों की भारी भीड को सुगम एवं आराम दायक यात्रा प्रदान करने के लिए रेल्वे द्वारा इस वर्ष भी विशिश ट्रेनों का संचालन करने की तैयारी की गई है. दो महीने की अवधी के दौरान ये स्पेशल ट्रेने 6556 फेरे लगाएंगी और यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुँचाने का काम करेंगी. पिछले वर्ष भी भारतिय रेल द्वारा बड़ी संख्या में त्योहार स्पेशल ट्रेनों का संचालन किया गया था और इन ट्रेनों ने कुल 4429 फेरे लगाए थे, जिनके माध्यम से लाखों की संख्या में यात्रियों को आरामदायक यात्रा की सुविधा प्राप्त हु बलकि परिवारों से मिलने का भी एक एहम अफसर होते हैं। हर साल त्योहारों के दौरान यात्रियों की भीड की वजह से अधिकान्ष ट्रेनों में दो-तीन महीने पहले से ही टिकेट वेटिंग लिस्ट में चली जाती है। इसी को देखते हुए रेलवे द्वारा इस वर् सरपर स्पेशल ट्रेनों का संचालन किया जा रहा है।